आप यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो कि सेकेंड फरवरी 2020 से ये यहाँ पे लोगों को $300 से लेकर $1000 तक देते हैं सिर्फ एक एक्सेप्टेड कंप्लीटेड पोस्ट के लिए।
Hello friends, welcome back to digital team. आज के इस वीडियो में आपके लिए फिर से एक और अर्निंग मेथड लेकर आई हूँ जो काफी अमेजिंग है, काफी पसंद आने वाला है आपको, क्योंकि इसमें आपको ना तो इन्वेस्टमेंट करनी है और ना ही आपको ज्यादा टाइम देना है, बट आपकी अर्निंग अच्छी खासी होने वाली है। आप हफ्ते की चौबीस हजार तक भी आराम से अर्न कर सकते हो अगर आप अच्छे से काम करते हो तो। काम क्या करना है, कैसे करना है, वो सब आपको डिटेल्स आगे वीडियो में पता चलेंगी। फोन से भी आप ये काम कर सकते हो, कोई इसमें स्किल्स की जरूरत नहीं है, कोई स्किल्स नहीं है, कोई बात नहीं, तो भी आप ये काम बड़े ही आसानी से कर सकते हो। तो चलिए जल्दी से हम इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट, ताकि मैं आपको सब कुछ अच्छे से डिटेल में समझा सकूं। बट उससे पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो जरूर से इसको लाइक एंड शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करना, ताकि आपको और भी ऐसी अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहे related to how to earn money online, work from home job, part time job, make money online and much more. तो चलिए अब जल्दी से हम अपनी वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
इस वेबसाइट का नाम है copyhackers.com। इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पे आपको क्या काम करना है, आपको इनके लिए यहाँ पे आर्टिकल्स लिखने हैं। अब क्या क्या होना चाहिए उसमें, आपको ना सबसे पहले क्या करना है, स्टेप वन में एक टॉपिक आपको चूज कर लेना है। उसके लिए आप यहाँ पे ये जो इन्होंने जो लिंक दे रखी है ना, वहां पे आप क्लिक करो, आपको बहुत सारे टॉपिक्स, बहुत सारे इनके आर्टिकल्स मिलेंगे। तो आपको पता चल जाएगा कि किस टाइप के टॉपिक्स के यहाँ पे आर्टिकल्स ज्यादा से ज्यादा लोग पढ़ना पसंद करते हैं। और कुछ आपको ना टॉपिक्स ऐसे लिखे हुए भी मिल जाएंगे, जैसे कि freelancing for lifestyle, freelancing for money, A B testing. आप ए बी टेस्टिंग पे पूरा का पूरा आर्टिकल लिख सकते हो, यूएक्स पे पूरा का पूरा आर्टिकल लिख सकते हो। कितने सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जहाँ पे आप जिन पे पूरा का पूरा आर्टिकल लिख सकते हो आराम से। अब ये जो टॉपिक है ना ए बी टेस्टिंग, हम इसी का एग्जाम्पल ले लेते हैं। आपको सिंपल से क्या करना है, सेम टू सेम आपको गूगल पे सर्च कर देना है ए बी टेस्टिंग, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। फर्स्ट थ्री वेबसाइट्स जो आपको दिख रही है ना, आपको इनके आर्टिकल्स रीड करने हैं। आपको काफी अलग-अलग चीजें पता चलेंगी। लाइक किसी में आपको पता चलेगा ये होता क्या है, किसी को पता चलेगा कि किस लिए यूज होता है, किसी में पता चलेगा इसका बेनिफिट क्या है, डिसएडवांटेज क्या है। अब बेनिफिट है तो नुकसान भी तो होंगे ना, बेनिफिट क्या है, नुकसान क्या है, और उसके बाद कौन-कौन इसको ज्यादा से ज्यादा यूज करता है, ये सारी की सारी डिटेल्स ना आपको पता चल जाएंगी। अगर इन तीन आर्टिकल्स को रीड करने के बाद आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ कमी है, कुछ चीज ऐसी है जो हमें समझ में नहीं आ रही है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, स्क्रॉल डाउन करो, यहाँ पे आप ना नील पटेल या फिर कोरा हो गया, इस टाइप से आपको जो वेबसाइट्स मिलेंगी ना, उन वेबसाइट्स के आर्टिकल्स को आप रीड करो। अडोबी डॉट कॉम का आप रीड कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी नॉलेज आपको मिल जाएगी। टूल्स के बारे में भी आपको पता चल जाएगा इसके टूल्स क्या है। आपको एक प्लस पॉइंट मिल जाएगा अपने आर्टिकल में कि आपने, सामने वाला भी जब आपको आर्टिकल रीड करेगा ना तो उसको लगेगा कि हाँ आपने बहुत अच्छी खासी रिसर्च किया। टॉपिक सुनने के बाद हर एक सवाल जो किसी के माइंड में आएगा उसका आंसर आपके आर्टिकल में है, यानी कि आपका आर्टिकल एक वेल रिसर्च्ड आर्टिकल है जिसके आपको 300 से थाउजेंड डॉलर्स तक की अर्निंग होगी। अब आपने नॉलेज यहाँ से ले ली है, उसको अपने वर्ड्स में लिखना है। देखो किसी भी आर्टिकल को अगर आप अप्रूव करवाना चाहते हो तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको इंग्लिश के भारी भारी वर्ड्स उसमें यूज करने हैं, नहीं, आप अपनी नॉर्मल इंग्लिश लैंग्वेज में आर्टिकल लिख के भी उसको एक्सेप्ट करवा सकते हो। और बल्कि सच बात आपको बताऊं तो ज़्यादातर वेबसाइट्स क्या करती है, जो नॉर्मल इंग्लिश में आर्टिकल्स होते हैं उन्हीं को प्रेफरेंस देती है, सबसे पहले उन्हीं को सिलेक्ट करती है, क्योंकि जितनी ऑडियंस होती है ना यार, ज़रूरी नहीं होता है कि हर किसी को इंग्लिश आए। तो वो बस ये चाहते हैं कि हमारी ऑडियंस में जो भी है हर किसी को समझ आए वो आर्टिकल क्या है, भले उसको अच्छे से इंग्लिश आती हो भले उसको कम इंग्लिश आती हो, उसको अच्छे से आर्टिकल समझ आना चाहिए। सबसे मेन जो पर्पस होता है वो यही होता है। आपको अपने तरीके से अपने वर्ड्स में पूरा का पूरा आर्टिकल लिख देना है, पॉइंट्स क्या है यहाँ से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या है, वापस आना है इस वेबसाइट पे, स्क्रॉल डाउन करना है, pitch a great post to copy hackers, यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ना आपको क्लिक करके न्यू टैब में इसको ओपन करना है। जब आप न्यू टैब में ओपन करोगे ना तो यहाँ पे आपको इनकी ईमेल आईडी मिल जाएगी, ठीक है। लिखा है ना mail to Jessica at the rate copy hackers dot com, copy कर लेना है इसको, अपनी ईमेल आईडी आपको ओपन करनी है। अब यहाँ पे आपको क्लिक करना है कंपोज पे। अब यहाँ पे आपको पेस्ट कर देनी है वो ईमेल आईडी। सब्जेक्ट में आपको पता है ना कैसे करना है, यहाँ पे आपको सब कुछ बताया गया है, ठीक है। क्लिक करो, हर एक चीज बताई गई है। सबसे पहले आपको लिखना है गेस्ट पोस्ट पिच, यहाँ पे हमने लिख दिया। अब जो भी आपके आर्टिकल का टॉपिक है ना वो आपको यहाँ पे लिख देना है, आर्टिकल टॉपिक। अब यहाँ पे आपको अपने बारे में लिखना है। उसके बाद अगर आपकी कोई वेबसाइट है या फिर कोई फेसबुक पेज, लिंक्डइन पेज, कोई भी सोशल मीडिया पेज है तो उसके लिंक आपको दे देनी है। अपने आर्टिकल के बारे में आपको लिखना है और कुछ और चीज़ें लिखनी है, लाइक आपका आर्टिकल किस टाइप के ऑडियंस के लिए सबसे ज़्यादा यूजफुल है। इस टाइप से ना आपको यहाँ पे सब कुछ बताया गया है, ठीक है। वो सारी चीज़ें आपको यहाँ से देखनी है अपने आर्टिकल के बारे में और यहाँ पे लिख देनी है। उसके बाद आपको इनको कर देना है सेंड।
कम से भी कम पाँच दिन आपको वेट करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको इनकी तरफ से मेल मिल जाएगा अगर आपका Article सिलेक्ट होता है। अगर पाँच से सात दिन के बाद भी आपको मेल नहीं मिल रहा है तो आप प्लीज़ समझ जाओ कि आपका जो Article है यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं हुआ है। उसको आप खुद रीड करो और उसको एक बार चेक करो कि उसमें ऐसी कौन सी कमी रह गई है जो वो एक्सेप्ट नहीं हुआ है, और नेक्स्ट टाइम जब आप Article राइट करोगे ना तो उसमें उस कमी को आप पूरा करो। इसी तरीके से काम होता है यार, हम अपनी कमियों से ही सीखते हैं, अपनी गलतियों से ही सीखते हैं, और ये सबके साथ होता है, कोई भी परफेक्ट बन के नहीं आता है। मैं ये नहीं कहूंगी कि आपका पहला Article ही यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा, हो सकता है आपके पांच Article सिलेक्ट ना हो, छह Article सिलेक्ट ना हो, बट जब सातवां Article आपका सिलेक्ट होगा तो आप जितनी मेहनत आपने इन पूरे सात आर्टिकल्स में की है ना, सबका पैसा आपको धीरे धीरे मिल जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है यार, हमारा एक्सपीरियंस ना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जितना ज़्यादा हमें एक्सपीरियंस होता है, जितनी ज़्यादा हमें नॉलेज होती है ना, उतनी ही ज़्यादा हमारी ना आगे जाके अर्निंग होती है। क्योंकि हम हर चीज़ को समझने लगते हैं, हर चीज़ को जानने लगते हैं, तो हमें पता है कि किसी भी चीज़ को परफेक्टली कैसे करना है। हम बाद में जो काम करते हैं उसमें कमी होती ही नहीं है, इसी वजह से वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेप्ट किया जाता है और हमारी ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग होती है। तो हर चीज़ को थोड़ा सा टाइम लगता है, थोड़ा सा इन्वेस्ट करो टाइम। आपको पैसे इन्वेस्ट करने का नहीं बोल रही हूँ मैं, आपको सिर्फ टाइम इन्वेस्ट करने का बोल रही हूँ। और ये भी नहीं कि पाँच पाँच छः छः घंटे आप लगे रहो काम करने, नहीं, आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा, जितना भी आपके पास टाइम है ना उतना टाइम दो। पाँच मिनट है ठीक है, आप बैठ के टॉपिक्स अपना, कोई भी पाँच मिनट है कोई बात नहीं, बैठ के अपना टॉपिक चूज कर लो। अगले दिन जब टाइम हो तो उस टॉपिक के बारे में आप सर्च कर लो, इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर लो, यानी अपने पास जमा कर लो। उससे अगले दिन जब आपके पास टाइम होगा तो उस इंफॉर्मेशन ऑब्वियसली आपने कलेक्ट की है तो आपको पता है कि उसमें क्या क्या है, सारी इंफॉर्मेशन आपकी माइंड में फिल्ड हो चुकी है। नहीं तो दोबारा से पढ़ लो फटाफट से Article को और अपनी वर्ड्स में उसको लिख दो। उससे अगले दिन आप इनको भेज दो या फिर दोबारा से चेक कर लो, उससे अगले दिन भेज दो। हफ्ता भर भी अगर आप लगा रहे हो तो भी अगर आप तीन सौ डॉलर अर्न कर रहे हो, मेरे ख्याल से बुरा नहीं है, क्योंकि आप दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट दे रहे हो लाइक। और अगर मैं थ्री हंड्रेड डॉलर्स को इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करूँ तो आपको यहाँ पे चौबीस हजार, वैसे देखा जाए तो अराउंड पच्चीस हजार रुपये हो गए, बट कोई ना, नाइन थर्टी थ्री रुपीज को हम कट कर देते हैं, राउंड फिगर रखते हैं चौबीस हजार, ज्यादा नहीं करेंगे, कम भले ही हम कर लेंगे ना। चौबीस हजार रुपए आप कमा लोगे हफ्ते में, तो कितनी अच्छी बात है, राइट। I hope आपको ये तरीका अच्छा लगा होगा। इसमें ना तो आपको टाइम ज्यादा इन्वेस्ट करने की जरूरत है, ना ही आपको पैसे इन्वेस्ट करनी है, बस आपको थोड़े से पेशेंस रखने हैं ताकि आपको अच्छी से अच्छी अर्निंग हो सके। आपको चीजों को सीखना है, समझना है और फिर आपकी यहाँ पे अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर से इसको लाइक एंड शेयर करना। ऐसी और वीडियोस आपको एंड स्क्रीन पे भी मिल जाएंगी, उनको भी आप ज़रूर से वॉच करना, काफ़ी आपकी हेल्प होने वाली है उनसे भी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर से इसको लाइक एंड शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करना ताकि आपको और भी ऐसी अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहे related to how to earn money online, work from home job, part time job, make money online and much more. तो चलिए फ्रेंड्स एंड करते हैं इस वीडियो को। Thanks for watching this video. अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।